आपने यूट्यूब के ऊपर ये वीडियोस देखे होंगे या गूगल के ऊपर ये आर्टिकल्स आपने पढ़े होंगे और ये आर्टिकल्स और वीडियो देख के आपके मन में सवाल आ रहेगा कि क्या सही में ब्लॉगिंग से लाखों रुपए कमाए जा सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं ये सब सच है, लेकिन ये ब्लॉगिंग करते कैसे, अगर आप जानने में इंटरेस्ट हो तो आज के वीडियो में मैं प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूं कि भाई आप ब्लॉग लिखते कैसे, ब्लॉग Hosting करने के लिए Hosting आप कैसे परचेस कर सकते हो, या सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूं कि भाई Hosting क्या होता है, Domain क्या होता है, प्रैक्टिकली बताने वाला हूं। साथ ही में ये ब्लॉगिंग के जरिए अर्निंग के अलग-अलग तरीके होते हैं, गूगल एडसेंस होता है, एफिलिएट अर्निंग होता है, इनके भी बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो कि भाई ब्लॉगिंग करते कैसे ये जानने के लिए, तो ये वीडियो देखिए, एक वीडियो आपको मास्टर बनाने वाला है ब्लॉगिंग में। तो चलिए इंटरेस्टेड हो तो प्रैक्टिकली सीखते हैं इसे, स्क्रीन के ऊपर बढ़ते हैं। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ, लेट्स बिगिन।
तो दोस्तों किसी भी वेबसाइट को बनाने के पहले दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, एक होता है Domain और दूसरा रहता है Hosting. अब इसे थोड़ा सा डिटेल में समझाता हूँ। जैसे एग्जांपल ले लो, हमारे जो परेशान अन्ना है वो अपने नाम से रिलेटेड पर्सनल ब्रांड की वेबसाइट बनाना चाहते हैं, तो वो अन्ना डॉट कॉम नाम से वेबसाइट रजिस्टर कर लेंगे। और ये डिपेंड करता है ये अन्ना डॉट कॉम अवेलेबल है या नहीं है। वो अवेलेबिलिटी कैसे चेक करते हैं Domain का मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अन्ना डॉट कॉम अवेलेबल नहीं है तो वो अन्ना जी डॉट कॉम या फिर अन्ना डॉट इन ऐसे अलग-अलग Domain को सर्च कर सकते हैं और वो Domain वहाँ पे परचेस कर सकते हैं। अब ये कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप गाइड हो जाएगा, don't worry about it. But मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपका एक शॉप है जैसे लक्ष्मी सुपर मार्केट, तो Lakshmi super market dot com नाम से आप एक Domain रजिस्टर करोगे, जिसकी मदद से बेसिकली क्या होगा, जब कोई भी गूगल पे सर्च करेगा लक्ष्मी सुपर मार्केट या यूआरएल में टाइप करेगा Lakshmi super, super market dot com dot in, तो बेसिकली डायरेक्टली वो पर्टिकुलर वेबसाइट पे पर्सन आ जाएगा, राइट। जैसे आप देखोगे गूगल डॉट कॉम है, याहू डॉट कॉम अभी पुराना हो गया, यूट्यूब डॉट कॉम है, ये सारे Domain नेम होते हैं जिसकी मदद से आप उस पर्टिकुलर वेबसाइट को विजिट कर रहे हो। तो आपको एक Domain की ज़रूरत है जो कि यूनिक नेम रहेगा आपका वेब पोर्टल के ऊपर, राइट। सबसे पहले दूसरा Hosting की ज़रूरत है आपको। Hosting, the platform where you store your files. Yes, अगर आप एक वेबसाइट बना रहे हो तो भाई उस वेबसाइट से रिलेटेड बहुत सारी इमेजेस होगी, बहुत सारे टेक्स्ट होगा, बहुत सारे कंटेंट रहेंगे, I mean to say digital content रहेंगे, उन सारे कंटेंट को स्टोर करना पड़ेगा। अब बोलोगे स्टोर तो हम हमारे कंप्यूटर में भी कर सकते हैं सर जी। जी हाँ, आप आपके कंप्यूटर में कर सकते हैं, लेकिन उस कंप्यूटर को आपको 24 घंटा चालू रखना पड़ेगा। उस कंप्यूटर का अप टाइम होना चाहिए 100%। अप टाइम का मतलब होता है चौबीसों घंटा वो चालू रहना चाहिए, तब जाकर वो आपकी वेबसाइट को लोग एक्सेस कर पाएंगे। आपके कंप्यूटर में आपको एक सर्वर इंस्टॉल करना पड़ेगा, उस सर्वर पे आपकी वेबसाइट को होस्ट करना पड़ेगा एंड उसके बाद वो कंप्यूटर 24 घंटा चालू रखना पड़ेगा, राइट। तो उसके बाद लोग आपकी वेबसाइट को एक्सेस कर पाएंगे। अगेन डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर में रैम कितना है, वो सारी चीज़ें आ जाती है, राइट। तो मैं आपको बताऊं कि भाई ऐसे सर्वर मतलब पर्सनली बिल्ड करना मुश्किल होता है, इसके लिए अलग-अलग Hosting प्रोवाइडर्स रहते हैं, मतलब आपको Hosting प्रोवाइड करेंगे जो लोग चौबीसों घंटा उनके सर्वर्स यानी कंप्यूटर्स, बड़े कंप्यूटर सर्वर जहाँ पे बड़ी रैम, बड़े हार्ड डिस्क, बड़ा बड़ा स्टोरेज रहता है अवेलेबल, वहाँ पे वो क्या करते हैं, आपको स्पेस अवेलेबल करके देते हैं, जो आपकी फाइल्स आप वहाँ पे रखते हैं और आपके Domain को उन फाइल्स के साथ लिंक करते हैं, राइट। बेसिकली तो जैसे ही कोई भी आपकी वेबसाइट विजिट करता है तो वो आपकी फाइल्स देख पाता है 24 घंटा, 24/7 कभी भी, राइट। तो यहाँ पे Hosting का मतलब ये होता है कि भाई एक स्टोरेज पेज जहाँ पे आप अपनी वेबसाइट की फाइल सभी रख सकते हो। एग्जाम्पल के लिए ले लो, आपने शॉप ले लिया तो शॉप ले लिया, शॉप का नाम डिसाइड हो गया, that is your domain name, right. Shop का नाम है लक्ष्मी सुपर मार्केट, लेकिन शॉप के अंदर जितना भी सामान आप रखने के लिए जगह लेते हो ना, तो वो एक लोकेशन हो गया ना। तो वैसे एक लोकेशन हमें ज़रूरी है यहाँ पे, जहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारे डिजिटल कंटेंट को पार्क करेंगे या डिजिटल कंटेंट को बेसिकली स्टोर करेंगे, जिसे कोई भी कभी भी एक्सेस कर सकता है, राइट। वेबसाइट बनाने का पर्पज़ क्या है कि हमारा वेबसाइट हमेशा चालू रहे, जब भी लोग विजिट करें उसे वहाँ पे आकर देखें। जैसे एग्जांपल के लिए और मैं बताऊँ, मेरी खुद की वेबसाइट एलएमएस प्लेटफॉर्म पे, एलएमएस प्लेटफॉर्म हमने डिज़ाइन किया है, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम इसे कहते हैं। तो हमने क्या किया, एक सर्वर लेके वहाँ पे सारे वीडियोज़ होस्ट करके रखे, तो जब चाहिए तब आप हमारे वीडियोज़ देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमने वो थर्ड पार्टी सर्वर लिया है जिसका अप टाइम लगभग 99.99% रहता है। अप टाइम का मतलब ये होता है कि वो चौबीसों घंटे चालू है। कभी कभार उस सर्वर का डाउन टाइम आने का चांसेस रहते हैं, जैसे उस सर्वर में कुछ एरर आ गए या फिर कुछ ट्रबल शूटिंग का प्रॉब्लम आ गया, तो कभी कभार, बहुत रेयरली, राइट। तो वो मैं कहना चाहता हूँ कि Hosting एक ऐसा स्पेस रहता है जहाँ पे आप अपनी वेबसाइट को पार्क कर रहे हो। ओके, डिटेल में मैंने समझा दिया। अब इसके लिए अलग-अलग मार्केट में Hosting प्रोवाइडर है, मैं आपको दिखाऊंगा Hosting प्रोवाइडर की मदद से आप कैसे बेसिकली Domain भी फ्री में ले सकते हो, क्योंकि Domain का अलग चार्ज लगता है, Hosting का अलग चार्ज लगता है। लेकिन ऐसे एक Hosting प्रोवाइडर है जिसकी मदद से आपको Domain भी फ्री मिलता है। तो चलिए अभी उसे जानते हैं। तो चलिए, हमें अपनी वेबसाइट बनानी है, हमें चाहिए Domain और साथ में हमें स्टोर करने के लिए एक स्पेस चाहिए, यानी कि हमें चाहिए Hosting. तो उसे परचेज करने के लिए हम आ चुके हैं Hostinger डॉट इन इस प्लेटफॉर्म पे। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे विजिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब मैं ये रिकमेंड इसलिए कर रहा हूँ, वैसे बहुत सारे Hostinger प्रोवाइडर है मार्केट में, लेकिन ये Hostinger डॉट इन ही क्यों, इसका रीज़न है इसका अप टाइम 99.99% है। साथ ही में यहाँ पे फ्री Domain आपको मिलता है, साथ ही में वेबसाइट का बिल्डर यहाँ पे ये अवेलेबल करके देते हैं और साथ ही में ये बहुत ही कम रेट में आपको अवेलेबल करके देता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो भाई आपकी वेबसाइट बनाना, तो मैं रिकमेंड करूँगा ये, और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी। पहले करना क्या है, देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्लेम डील दिखाई दे रहा है, 139 पर मंथ दिखाई दे रहा है रेट। मैं क्लेम डील पे जाता हूँ, बेसिकली हम नीचे आते हैं और आपको प्रीमियम, मोस्ट पॉपुलर और क्लाउड स्टार्टअप, आपको बेसिकली आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से Hosting सिलेक्ट करनी है, राइट। तो अगर आपका एकदम स्टार्टअप है, मतलब वेबसाइट आप बना रहे हो जहाँ पे आपको लगता है ज़्यादा ट्रैफिक अभी नहीं है, तो आप प्रीमियम प्लान के लिए जाओ। मोस्ट पॉपुलर प्लान भी है, क्लाउड स्टार्टअप भी है, थोड़े से बड़ा बड़ा बिजनेस होते जाए तब आप ये ले लो। अब इसमें फीचर्स क्या मिलते हैं मैं आपको बता दूँ। यहाँ पे देखिए 139 पर मंथ के हिसाब से, सपोज ऐड टू कार्ड वगैरह हम बाद में करेंगे, प्लस थ्री मंथ्स तो फ्री मिल रहा है। लेकिन नीचे देखो स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस 100 वेबसाइट्स आप होस्ट कर सकते हैं इसके ऊपर, 100 G B S S D storage, हंड्रेड जी बी यहाँ पे स्टोरेज मिलता है जहाँ पे आप ढेर सारी फाइल्स रख सकते हैं। वीकली बैकअप्स भी मिलता है, साथ में अनलिमिटेड फ्री एस एस एल आपको मिल रहा है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, फ्री ईमेल भी आपको मिलता है, फ्री Domain भी मिलता है। तो यहाँ पे फ्री Domain मिल रहा है तो हम इसी के साथ जाएंगे, क्योंकि Domain के लिए फिर से Domain अलग सा परचेस कर लो, क्योंकि Domain ईयरली बेसिस पे आपको परचेस करना पड़ता है, तो वो फिर वो अलग ले लो, ये अलग ले लो। इससे अच्छा आप यहाँ पे ऐड टू कार्ट कर लो, एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको फ्री Domain के साथ मिलेगा। ऐड टू कार्ट पे मैं जाऊँगा तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कि भाई आप कितने महीने के लिए लेना चाहते हो। ऑफकोर्स आप एक महीने के लिए लोगे तो ज़्यादा चार्ज रहेगा फाइव नाइन्टी नाइन। उसके बाद ट्वेल्व मंथ्स के लिए लोगे तो यहाँ पे इस तरह से चार्ज है। ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए ये रहेगा मंथली और फोर्टी एट मंथ्स के लिए वन थर्टी नाइन पे जाएगा। तो जो भी एक प्लान आप लेना चाहते हो, सपोज आप ट्वेल्व मंथ्स के लिए ट्राई करना चाहते हो तो ट्वेल्व मंथ सिलेक्ट कीजिए। और मैं आपको बताता हूँ कि ये रेट जो आपको दिखाई दे रहा है ना टू थर्टी नाइन पर मंथ, ये बाकी Hosting प्रोवाइडर नहीं देते। आप खुद रिसर्च कर लो, अगर आपको कहीं पे कम मिलता है तो उसके डाउन टाइम वगैरह भी चेक कर लो, भाई इसका डाउन टाइम ना के बराबर बोल सकते हैं आप यहाँ पे। So free domain for first year इसमें मेंशन है, यही हम सिलेक्ट कर लेते हैं। इसमें तो आपको Domain नहीं मिल रहा है, मंथ में ले रहे हो तो Domain आपको नहीं मिलेगा। सो ट्वेल्व मंथ्स के लिए ले रहे हैं, फ्री Domain भी मिल रहा है। उसके बाद नीचे आना है, क्रिएटिव अकाउंट, ईमेल एड्रेस वगैरह डाल के आप डिटेल्स भर दो। और साथ में अगर आप चाहते हैं इसमें और भी ऑफर आपको मिले तो जो भी प्लान आप परचेस करो, हैव अ coupon code पे क्लिक करो और यहाँ पे coupon code टाइप कर दो SATISHDHAWALE। तो मैं यहाँ पे टाइप करो SATISHDHAWALE और अप्लाई बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे आप अप्लाई करोगे यहाँ पे आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल रहा है टेन परसेंटेज का, आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। सो ये कूपन अप्लाई हो चुका है। तो बेसिकली Hostinger परचेस करने के स्टेप्स है, coupon code मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे पेमेंट के बहुत सारे मेथड है, आप गूगल पे वगैरह कैसे भी कर सकते हैं, पेमेंट कर दो। तो चलिए, जैसे ही मैंने अपनी Hosting परचेस कर ली तो मैं इस डैशबोर्ड पे आ जाऊंगा। हेलो सतीश लिख के आ रहा है और यहाँ पे पेंडिंग सेटअप दिखाई दे रहा है। उसके साथ में claim your free domain any time, चलो क्लेम Domain पे क्लिक कर देते हैं और हमारा Domain यहाँ पे क्लेम करते हैं। लेकिन पहले Domain क्लेम करने के पहले उसकी अवेलेबिलिटी चेक करनी पड़ेगी, राइट। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सपोज uh, मैं अपने नाम से Domain लेना चाहता हूँ या कोई भी नाम से, ऑलरेडी SATISHDHAWALE डॉट कॉम नाम से तो ऑलरेडी Domain लेके रखा है हमने, तो वो नहीं मिलेगा। SATISHDHAWALE ओके डॉट कॉम मैं यहाँ पे चेक करना चाहता हूँ। यहाँ पे डॉट इन उन्होंने दिया था, आप डॉट कॉम भी चेक कर सकते हैं। डॉट कॉम और check availability, check availability, this domain is already taken, try searching for some other domain. तो यहाँ पे दूसरा Domain आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, राइट।
तो मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए लेता हूँ show now dot com. Basically मुझे एक ब्लॉगिंग वेबसाइट बनानी है, आर्टिकल वेबसाइट, तो डमी नेम लेते हैं हम यहाँ पे शो नाउ। मैं आर्टिकल शो करने वाला हूँ आपको। सो show now dot com available नहीं है, दिखाई दे रहा है आपको। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे डॉट कॉम की जगह डॉट इन कर लेते हैं। इन मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये अवेलेबल है। ओके, सो इसके साथ आगे बढ़ते हैं।
और डॉट इन अवेलेबल है और ये मिल रहा है मुझे फ्री में। So I am going to claim this domain, right. किस तरह से Domain को क्लेम करना है यहाँ पे मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको बताया, राइट। Domain क्लेम मैंने कर दिया है। फिर वो बोल रहा है कि भाई ये Domain से रिलेटेड आपका Domain रजिस्ट्रेशन डिटेल्स फिनिश करो। जैसे आप यहाँ पे आपकी कंट्री सिलेक्ट कर लो, उसके बाद आप पर्सनल के लिए ले रहे हो या कंपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए ले रहे हो, तो कंपनी ऑर्गेनाइजेशन में नेक्स्ट स्टेप कर लो।
राइट। तो once I register with show now dot in, ये यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है छोटा सा जो आपको दिखाई दे रहा है कि भाई आपका Domain रजिस्टर हो चुका है। नाउ कंटिन्यू, कंटिन्यू करने के बाद आपको वेब Hosting के प्लान एक्सप्लेन करा है, लेकिन हमने ऑलरेडी Hosting लिए तो skip, I don't need website, यहाँ पे स्किप कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे आपका Domain रजिस्टर करके आगे आओगे तो आप, आप आ जाओगे इस Domain ओवरव्यू पेज, जहाँ पे आपको आपकी डोमेन्स की डिटेल मिलेगी। इस डैशबोर्ड में ध्यान से देखोगे शो नाउ डॉट इन करके ये Domain आपका दिखाई दे रहा है और ये इस नेम सर्वर पे पार्क है, नेम सर्वर्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, right. N S one dot D N S dash parking dot com, N S two dot D N S dash parking dot com. अब क्या होता है, बहुत, बहुत बार हम लोग अलग सर्विस प्रोवाइडर से Domain लेते हैं, कोई भी सर्विस प्रोवाइडर हो जो कि Domain सर्विस करता है प्रोवाइड आपको, तो उससे Domain अगर आप खरीद लेते हो तो भाई बेसिकली यहाँ पे जो सर्वर के नाम दिखाई दे रहे हैं ना, ये सर्वर के नाम अकॉर्डिंग टू दैट आप वहाँ पे क्या कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं अगर आप अलग सर्वर पे लेते हो तो। फिलहाल तो हमने सेम Hosting प्रोवाइडर से ही Domain यहाँ पे खरीद लिए हैं। अब उसके बाद मैं यहाँ पे Hosting पे क्लिक करूंगा, हम डोमेन्स में थे, Hosting में क्लिक करूंगा। Domain परचेस होने के बाद प्रीमियम वेब Hosting, Hosting पे क्लिक करने के बाद सेटअप बटन पे क्लिक कीजिए। सेटअप करने के बाद वो पूछ रहा है who are you creating the website for. Basically आप खुद के लिए बना रहे हो, बाय बिजनेस के लिए बना रहे हो। I am creating website for someone else, I already have a website and want to migrate it. तो यहाँ पे फिलहाल ये आप कर सकते हैं, फिलहाल मैं स्किप कर रहा हूँ, इसे स्किप कीजिए। उसके बाद वो बोल रहा है कि भाई हमारा एक वेबसाइट बिल्डर है, Hostinger का एक वेबसाइट बिल्डर है जहाँ पे आप वेबसाइट क्विकली बना सकते हैं, लेकिन हम वर्डप्रेस के ऊपर बनाने वाले। लेकिन अभी आपका सवाल रहेगा कि वर्डप्रेस क्या है। वर्डप्रेस एक कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है जहाँ पे आप अपने सारे वेबसाइट के कंटेंट को मैनेज कर सकते हैं, जो बहुत सारे प्लगइन्स आपको अवेलेबल करके देता है, जिन प्लगइन्स की मदद से आप वेबसाइट को प्रॉपरली डिज़ाइन करके दे सकते हैं। बहुत सारे फ्री थीम्स रहते हैं और वर्डप्रेस पूरा का पूरा कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम फ्री है, तो आप इससे आसानी से वेबसाइट बना सकते हैं बिना कोडिंग का। जी हाँ, जो कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे बात की कि भाई कोडिंग नॉलेज की रिक्वायरमेंट नहीं अगर आपके पास वर्डप्रेस का नॉलेज है तो आप ब्लॉगिंग वेबसाइट ले लो, आप ई कॉमर्स वेबसाइट ले लो, जो भी वेबसाइट आपको बनानी है, आप सर्विस वाली वेबसाइट ले लो, या फिर वर्डप्रेस में अलग अलग प्लगइन्स थीम्स इंस्टॉल करके बना सकते हैं। सो वर्डप्रेस की बारी है तो वर्डप्रेस को मैं यहाँ पे सिलेक्ट वर्डप्रेस कर लेता हूँ, राइट। यहाँ पे मैं नेक्स्ट आ जाता हूँ। उसके बाद वर्डप्रेस पे अकाउंट बनने के लिए वो बोल रहा है कि भाई लॉगिन कर लो, फिर सेम क्रेडेंशियल से मैं लॉगिन कर लेता हूँ जो कि मेरा ऑलरेडी क्रेडेंशियल है। So next, what will your website look like, वो बोल रहा है कि भाई आपको अस्त्रा, जनरेट प्रेस, ओसीएन डब्ल्यू पी, कैडेंसी, ऐसे अलग अलग थीम दी है जिसकी मदद से डायरेक्टली आपकी वेबसाइट में ये थीम इंस्टॉल होगी और आपकी वेबसाइट पे ये मेनूज ऐसा डिज़ाइन दिखाई देगा। लेकिन आप चाहते कि यार मैं बाद में थीम इंस्टॉल करूँ तो कोई बात नहीं, थीम बाद में भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं पूरा रेडी होने के बाद, तो इसे आप स्किप कर दीजिए। यहाँ पे स्किप कर देता हूँ मैं। उसके बाद वो कुछ प्लगइन्स भी बोल रहा है रिकमेंडेड, जो हम खुद से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे गूगल साइट किट है, जैसे एसईओ वगैरह करने के लिए प्लगइन्स है, आपकी वेबसाइट के रैंकिंग बूस्ट करने के लिए ये प्लगइन्स है, तो ये प्लगइन्स रिकमेंड किया है उसने। अगर आपको ज़रूरी नहीं तो आप खुद से यहाँ पे no I don't want select plugins value, ये पूरा इंस्टॉल कर देगा। अगर आप ये चेक करोगे तो इनमें से आपको सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आएगा, लेकिन मैं प्लगइन्स अभी इंस्टॉल ही नहीं करना चाहता हूँ तो मैं इसे भी स्किप करूँगा।
उसके बाद वो बोल रहा है कि भाई आपका वेबसाइट का जो नाम है, जो कि मैंने आपको बताया था, हमने एक शो नाउ डॉट इन करके एक Domain लिया है। शो नाउ डॉट इन एग्जाम्पल है। शो नाउ क्या दिखाओ अभी मुझे, राइट, दिखाओ शो नाउ. यहाँ पे मैंने इसे सेलेक्ट किया, उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन भी यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब आप देखेंगे where is your website target audience. आप टारगेट ऑडियंस यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको लगता है ये टारगेट ऑडियंस इंडिया की नहीं दूसरे कंट्री की है तो वो ले सकते हैं। मैंने फिलहाल इंडिया ले लिया। नाउ नेक्स्ट. सो उसके बाद ये इंस्टॉलिंग वर्डप्रेस हो रहा है। कुछ ही सेकेंड्स के अंदर यहाँ पे ये वर्डप्रेस इंस्टॉल हो जाएगा, इसे होने देते हैं। तो वर्डप्रेस हमारा इंस्टॉल होने के बाद हमें यहाँ पे एडमिन पैनल मिल जाता है गाइज। जी हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे वेबसाइट का नाम है शो नाउ डॉट इन और यहाँ पे एडमिन पैनल पे हम आ जाते हैं। अगर मैं शो नाउ डॉट इन अभी विजिट करूँ, शो नाउ डॉट इन में रियल टाइम में विजिट करूँ तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे इस तरह से आ रहा है। वर्डप्रेस इंस्टॉल होने के बाद आपको दिखाई दे रहा है। ओके ठीक है, हम यहाँ पे आ जाते हैं इस पे एडमिन पैनल पे, जो कि आपको दिखाई दे रहा है ये एडमिन पैनल है वर्डप्रेस का। अब यहाँ पे पोस्ट कैसे लिखी जाती है, क्या कैसे होता है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो अगर आप पोस्ट पे क्लिक करोगे ऑल पोस्ट में, तो यहाँ पे एक हेलो वर्ल्ड करके पोस्ट आपको दिखाई दे रही है। आपको इसे आप पब्लिश कर सकते हैं, बट आई रिकमेंड यू कि भाई सबसे पहले अपीयरेंस में जाइए, जहाँ पे जाकर आप थीम इंस्टॉल कर लीजिए। जी हाँ, अपीयरेंस में मैं जो थीम आपको रिकमेंड करने वाला हूँ वो है एस्ट्रा थीम। जी हाँ, आपको उसके लिए करना क्या, एस्ट्रा थीम के लिए देखिए ऐड न्यू बटन पे क्लिक करो, ऐड न्यू बटन पे क्लिक करो, यहाँ पे जाकर सर्च में एस्ट्रा टाइप कर दो इस तरह से, A S T R A Astra theme, जो कि बिल्कुल फ्री है, और आप इसे इंस्टॉल कर लो, राइट। सो बहुत सारे ब्लॉगर इसे जनरली यूज़ करते हैं और ये फ्री थीम यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इस थीम को इंस्टॉल करने के बाद आपको एक्टिवेट बटन पे क्लिक करना है। एक्टिवेट होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थीम ऑलरेडी एक्टिवेट हो गई। इसके अलावा और दो तीन थीम यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो मैं चाहता हूँ भाई ये थीम ही नहीं चाहता हूँ मैं, ये, ये थीम की मुझे ज़रूरत ही नहीं, एक थीम ही रखो यहाँ पे कोई भी। इसके अलावा मतलब ये तो एक्टिवेट और एक और डिफ़ॉल्ट थीम रख दो, ये बाकी की थीम आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। सिंपली इसके ऊपर क्लिक कीजिए, डिलीट बटन पे क्लिक कीजिए। तो ऐसे थीम बाकी की मैंने डिलीट कर दी है। और उसके अलावा यहाँ पे वो बोल रहा है कि भाई उसके अलावा इसके टेम्पलेट्स भी है, तो ये टेम्पलेट्स की हमें ज़रूरत है तो आप ले सकते हैं। यहाँ पे फिलहाल मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। तो ये हमारी थीम यहाँ पे एक्टिवेट हो गई। थीम एक्टिवेट होने के बाद हमें पेजेस बनाने, तो पेजेस यहाँ पे आपको मेनूज दिखाई दे रहा है लेफ्ट में, पेजेस पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे privacy policy by default theme के साथ आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप पेजेस पे क्लिक करने के बाद ऐड न्यू पेज पे हम क्लिक करेंगे। नए पेजेस यहाँ पे ऐड करने हैं तो भैया आप यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करो, लेकिन यहाँ पे राइट क्लिक करके open link in new tab करो, ताकि हम यहाँ पे इसे ऐड करें। जैसे मुझे यहाँ पे होम पेज ऐड करना है, जो जो पेजेस मुझे ऐड करना है होम, और मैं इसे सेव ड्राफ्ट भी कर सकता हूँ, मैं पब्लिश कर देता हूँ, कोई बात नहीं, पब्लिश ओके। उसके बाद दूसरा पेज मुझे ऐड करना है, अगेन इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ। दूसरा पेज ऐड करना है, यहाँ पे आप रिफ्रेश करो, देखो होम आ गया। दूसरा पेज ऐड करना है, राइट क्लिक ओपन लिंक, इस तरह से आपको यहाँ पे पेजेस तैयार कर लेने हैं। होम के बाद मैं यहाँ पे अबाउट अस भी ऐड कर देता हूँ, क्योंकि ब्लॉगिंग में ये सारे आपको पेजेस ऐड करने होते हैं।
तो यहाँ पे मैंने बाकी सारे पेज तैयार कर लिए और एक पेज हम तैयार कर रहे हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम ब्लॉग भी तैयार करते हैं, इसे भी पब्लिश कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे पेजेस तो हमने बना दिए जो कि ब्लॉगिंग वेबसाइट से रिलेटेड रिक्वायर्ड है वो सारे, लेकिन यहाँ पे डिस्क्लेमर जो हमने बनाया या टर्म्स एंड कंडीशन जो हमने पेज बनाया उसके डिस्क्लेमर या टर्म्स एंड कंडीशन के कंटेंट हमें तैयार करने पड़ेंगे। जी हाँ, ये कंपलसरी रहता है अगर आपको गूगल एडसेंस से अप्रूवल चाहिए तो। तो मैं यहाँ पे एडिट बटन पे क्लिक करूँगा। किसी भी पेज को एडिट करने के लिए एडिट बटन है, डिस्क्लेमर में जाएंगे। यहाँ पे देखिए मैं गूगल पे सर्च कर रहा हूँ डिस्क्लेमर जनरेटर, ये है डिस्क्लेमर जनरेटर डॉट नेट। यहाँ पे आपको बस आपकी कंपनी का नाम लिखना है, जैसे मैंने लिखा शो नाउ, वेबसाइट का नाम लिख देना है शो नाउ डॉट इन और इसके बाद यू आर एल वेबसाइट का देना है शो नाउ डॉट इन। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करें, यहाँ पे आप कंट्री दे दें। यहाँ पे डिस्क्लेमर पेज जो होता है बेसिकली गूगल एडसेंस के लिए कंटेंट चाहिए, गूगल एडसेंस अप्रूव उसी को करता है, वो प्रॉपर डिस्क्लेमर पेज जिसका है। तो इसके लिए आप यहाँ पे डाल दो पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन और जनरेट माई डिस्क्लेमर कर दीजिए। तो यहाँ पे देखेंगे आप डिस्क्लेमर जनरेट हो चुका है, आप इसे कॉपी कर लो और कॉपी करके आप डायरेक्टली यहाँ पे वर्डप्रेस के अंदर पेश कीजिएगा। इंटरेस्टिंग। ऐसे आप टर्म्स एंड कंडीशंस भी जनरेट कर सकते हैं। टर्म्स एंड कंडीशन कैसे जनरेट करना है उसके लिए भी जो पेज वेबसाइट होता है मैं आपको बता दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। फिलहाल यहाँ पे मैं ये वाला कंटेंट हटा दूंगा, आवर डिस्क्लेमर और जनरेटेड, ये वाला यहाँ से लेकर इतना सिलेक्ट कर दो और डिलीट कर दो और अपडेट करो पेज को इस तरह से। सो, अगर आप इसे देखोगे साइड में मैं show now dot in visit करता हूँ, शो नाउ डॉट इन। अब आप देख सकते हैं हमारे पेजेस मतलब मेनूज आ गए, लेकिन ऊपर नीचे मतलब अबाउट अस पहले आ चुका है, होम यहाँ पे चला गया, इसे हम बाद में सेट करेंगे। डिस्क्लेमर पेज भी आ चुका है, देखिए। सो, इस तरह से यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है। So now let's go ahead now. अब वर्डप्रेस में दोबारा आते हैं, यहाँ पे वर्डप्रेस पे दोबारा क्लिक कीजिए। जब आप पेज एडिट करने में जा रहे हो, देखिए ध्यान से, यहाँ पे एडिट के लिए आ चुके हो, यहाँ पे डब्लू दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करो, वापस आ जाओगे। अब यहाँ पे सेटिंग्स बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट सेटिंग्स। सेटिंग्स में जाइए, सेटिंग्स में क्लिक करते हैं पहले जनरल सेटिंग। जनरल में वो पूछ रहा है साइट का टाइटल क्या रहेगा, टैगलाइन क्या रहेगी। तो टाइटल आप लिखो आपकी वेबसाइट का जो भी लगता है आपको, वो आप यहाँ पे टाइटल मेंशन कर सकते हैं। Show now daily articles related chat GPT, ऐसा कुछ आप लिख सकते हैं। टैगलाइन यहाँ पे लिख दो, read more learn more. Tagline आप यहाँ पे तैयार कर सकते हैं, लिख सकते हैं। बाकी यहाँ पे एज इट इज़ सारी चीज़ें रख देनी है, नीचे स्क्रॉल करना है। और एक चीज़ है टाइम जोन आपको चेंज करना है, जो कि इंडियन टाइम जोन आप रखना चाहोगे यहाँ पे, मतलब रखना पड़ेगा आपको बेसिकली यूटीसी, एंड फाइनली इसे सेव कर दो।
उसके बाद राइटिंग में आप नीचे जाओगे, राइटिंग के अंदर यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पोस्ट कैटेगरी ब्लॉग रख देना है और यहाँ पे भी स्टैंडर्ड रख देना है, राइट। इस तरह से आपको ये एज इट इज़ रहने देना है। राइटिंग में वैसे भी चेंज ज़्यादा करने की जरूरत नहीं ब्लॉगिंग के हिसाब से। रीडिंग में जाकर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि your latest post home page पे क्या डिस्प्ले होना चाहिए, लेटेस्ट पोस्ट। साथ में यहाँ पे ब्लॉग पेज पे कितने पोस्ट दिखने चाहिए, दस, राइट। इस तरह से यहाँ पे आपको रीडिंग में ऑप्शन दिया है। डिस्कशन में एज इट इज़ सेटिंग रख देनी, यहाँ पे कुछ ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं। मीडिया भी ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत नहीं। प्रेमा लिंक्स में आना है, ये जो प्रेमा लिंक्स दिखाई दे रहा है ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पोस्ट नेम के हिसाब से करो। जनरली ये डे एंड नेम पे होता है, मतलब क्या, जब भी आप कोई पोस्ट लिखोगे तो भाई आपके वेबसाइट का नाम और स्लैश करके वो पोस्ट में जो टाइटल आपने दिया है उसका नाम यहाँ पे आएगा, पोस्ट नेम। इस तरह से पोस्ट का जो नाम रहेगा वही नाम से यूआरएल बनेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो वो डेट एंड टाइम भी पिक कर लेता है, मतलब डेट एंड नेम पिक कर लेता है, टाइम नहीं करता है। डेट एंड नेम के साथ यहाँ पे पोस्ट बनती है। And the privacy, there is nothing to do, privacy page आ चुका है प्रॉपरली, बस इसे यूज़ दिस पेज करना है, that's it. Okay, so everything is fine. यहाँ पे मैंने इसे चेंज करके सेव नहीं किया था, इसे पोस्ट नेम कर लेते हैं हम लोग और सेव कर देते हैं, नीचे सेव चेंजेस। तो जो जो चेंजेस आप करोगे नीचे सेव चेंजेस करना है सेटिंग्स के अंदर। तो ये हो गई सेटिंग्स, जो कि बेसिक सेटिंग्स ब्लॉगिंग से रिलेटेड आपको पता होनी चाहिए। अब इसके बाद हम बनाते हैं मेनूज। जी हाँ, तो मेनूज तैयार करने के लिए आपको अपीयरेंस में आना है, मेनूज पे क्लिक करना है। ये देखिए अपीयरेंस में मेनूज में आएंगे, यहाँ पे आप मेनू का नाम टाइप करेंगे। मैं टाइप कर रहा हूँ मेन मेनू, राइट, मुझे तैयार करना है और ये प्राइमरी रख देना है। उसके बाद क्रिएट मेनू, क्रिएट मेनू के बाद ये मेनू तैयार हो गया, लेकिन इस मेनू में पेजेस कौन से ऐड करने हैं, तो व्यू ऑल कीजिए और सारे पेजेस जो हमने बनाए थे उस मेनू में हम ऐड कर देंगे इस तरह से, ऐड मेनू। तो अब हमने ये मेनू बना लिया है। अब मैं यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पे सेव बटन क्लिक करूँगा ये मेनू तैयार हो गया। अब इस मेनू को प्रॉपरली असाइन करने के लिए बेसिकली आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा और सेटिंग के अंदर ये जो रीडिंग टैब दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप रीडिंग टैब पे आओगे, यहाँ पे देखिए योर लेटेस्ट पोस्ट और योर स्टैटिक पेज, ये दो ऑप्शन आ रहा है। तो मैं ये वाला पहले क्लिक कर रहा हूँ और इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे होम पेज में आप सिलेक्ट करोगे आपका होम पेज। हमने ये बनाए हुए पेजेस की लिस्ट आ रही है, दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, बेसिकली होम पेज में ये होम पेज है हमारा डिफ़ॉल्ट, तो हमें इसे सेट करना है कि भाई ये वाला हमने जो बनाया पेज है वो हमारा होम पेज है। और पोस्ट पेज में जो हमने ब्लॉग नाम से रखा है पेज, हमने जो पेजेस तैयार किए वो देखिए यहाँ पे है, राइट। हमने जो पेजेस में जाकर पेजेस तैयार किए थे वो सारे यहाँ पे दिख रहे हैं, तो वो यहाँ पे सेट कीजिए। और बाकी ये मैंने पहले ही बताया था कि भाई आपके इस ब्लॉग पेज पे कितने पोस्ट दिखाने हैं आपको, वो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। मैं फिलहाल इसे डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ और बाकी सब एज इट इज़ रख के मैं इसे सेव कर देता हूँ। तो मैं इसे सेव चेंजेस बटन पे क्लिक कर देता हूँ और ये सेव हो चुका है। तो ये होने के बाद इसका एक बार लाइव प्रीव्यू हम देख लेते हैं। सिंपल है, आप नए टैब में जाकर शो नाउ डॉट इन ओपन कीजिए या फिर ब्लैंक इंकोग्निटो मोड में भी ओपन करेंगे तो भी चलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, चलो हम आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, होम डबल आ रहा है और साथ में यहाँ पे टाइटल भी लंबा आ रहा है। तो चलिए इसे करेक्ट कर लेते हैं। हम जाते हैं दोबारा यहाँ पे सेटिंग में, मेनूज़ में जाते हैं। मेनूज़ के लिए आपको अपीयरेंस में जाना है, मेनूज़ में जाना है। देखिए मेनूज़ में क्या गड़बड़ होगी, ओहो होम हमने डबल ऐड कर दिया। तो आप यहाँ पे क्लिक करो, और इसे रिमूव करो और इसे भी आप अरेंज कर लो कि भाई मुझे होम कहाँ पे चाहिए, तो होम को मुझे एक नंबर पे रखना है, उसके बाद ब्लॉग को मुझे रखना है, उसके बाद अबाउट अस रखना है, ये सब आइटम में नहीं रखना है, ये ऐसे रखना है। मतलब कोई मेनू के अंदर मेनू आपको तैयार करना है तो भाई आप ऐसे राइट क्लिक राइट साइड में ड्रैग करो, उसे सब आइटम बन जाएगा, ये मेनू के अंदर मेनू बन जाएगा। लेकिन हमें ये सब मेनू नहीं बनाना है, सब आइटम नहीं बनाना है। बेसिकली इस तरह से ये मेनूज आप अरेंज कर लो, दोबारा इसे सेव कर लो। और दूसरा है कि टाइटल चेंज करना है, तो टाइटल के लिए आप सेटिंग्स में जाओ और जनरल में जाओ और यहाँ पे ये इतना टाइटल रख देते, ये मैंने ऐसे रख दिया था डेली आर्टिकल्स वाला, चलो ठीक है, इसे भी चेंज कर दिया मैंने। वैसे भी ये टाइटल वगैरह हम लोगो रखने के बाद हटा सकते हैं, मतलब अभी एग्जांपल के लिए रख रहे हैं, लोगो जब हम लगाएंगे तो वो भी हट जाएगा। ओके, सेव कर देते हैं हम इसे भी एंड यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं। Now look at here, show now, home, blog, about us, wow interesting. तो यहाँ पे आप देख सकते हो गया, राइट। यहाँ पे डिस्क्लेमर भी हमारा हो गया है, जो कि हमने डिस्क्लेमर पेज बनाया था वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सो ऑलमोस्ट uh, हमने यहाँ पे वेबसाइट का जो स्ट्रक्चर है, मतलब हमारा यहाँ पे मेनू भी बना लिया, स्ट्रक्चर बना लिया। अब इसमें हमें ब्लॉग लिखना इंपॉर्टेंट है, उसके बाद होम पेज डिज़ाइन करना है, सारी चीज़ें तो एक एक करके मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे हमारा ये डिज़ाइन रेडी हो गया, लेकिन अभी हमें ब्लॉग में यहाँ पे पहली पोस्ट ऐड करनी, जो कि हेलो वर्ल्ड करके यहाँ से पहले से पब्लिश है एक पोस्ट, राइट। तो इसे थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर लेते हैं ज़रा डिटेल में कि भाई कैसे अपना खुद का पहला पोस्ट यहाँ पे आ जाएगा, आर्टिकल कैसे हम यहाँ पे लिखेंगे। तो सबसे पहले हमारे वर्डप्रेस में हम आएंगे, यहाँ पे पोस्ट में क्लिक करूँगा मैं, पोस्ट में आपको हेलो वर्ल्ड पोस्ट दिखाई दे रहा है। अब ये मुझे ज़रूरी नहीं है, ये पहले से डिफ़ॉल्ट आ जाता है, तो मैं इसे सिलेक्ट करूँगा और इसे डिलीट कर सकता हूँ। यहाँ से मैं इसे स्ट्रैच कर दूंगा। अब मुझे नया पोस्ट ऐड करना है, ऐड न्यू पोस्ट। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आ रहा है सबसे पहले पोस्ट के लिए टाइटल। तो आपने जो आर्टिकल लिखा है उसका टाइटल आपको यहाँ पे डालना है। तो मैंने एक आर्टिकल नोटपैड में ऑलरेडी हमारा टाइम सेव करने के लिए लिख के रखा है, तो मैं इसे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। टाइटल के बाद जो कंटेंट आपने लिखे हैं उन कंटेंट को अगर आपने लिखे हैं कहीं पे तो उसे कॉपी पेस्ट कर लो, अगर आपने मतलब टाइप करके रखे हैं तो बेसिकली आप किसी और के कंटेंट तो लेके यहाँ पे पब्लिश नहीं कर सकते, आपके खुद के कंटेंट होने चाहिए, राइट, मतलब यूनिक आर्टिकल होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ये आर्टिकल ले लिया है, पेस्ट कर दिया, जो कि ऑलरेडी टाइप करके रखा है। अब इसमें क्या होता है कि कुछ चीज़ें आपको बोल्ड करनी होती है, कुछ चीज़ें हेडिंग वन हेडिंग टू में शो करनी होती है अलग अलग फॉन्ट में, तो वो कैसे करेंगे अभी देखते हैं। तो अब मैं इसको थोड़ा सा फॉर्मेट का आइडिया बता देता हूँ आपको। बेसिकली याद रखना है कि ये जो टाइटल है आपका वो एच वन हेडिंग में आ जाता है, राइट। एच वन हेडिंग में ही इसे रखना है, उसके अलावा कोई और एच वन हेडिंग में यहाँ पे दोबारा नहीं आएगा। अभी सपोज आपका कोई एक पॉइंट है, जैसे ये वाला जो टॉपिक है, ये what are some of the best A I tools Excel user in 2024। तो सपोज मुझे इसको हेडिंग में कन्वर्ट करना है, हेडिंग में इसलिए कन्वर्ट करना है क्योंकि ये क्वेश्चन है, ये पैराग्राफ है नॉर्मल, तो इसे हम बोल्ड तो कर सकते हैं, लेकिन इसे हेडिंग टू थ्री फोर ऐसा आप यहाँ पे अलग सा फॉन्ट या साइज अप्लाई कर सकते हो। उसके लिए करना क्या है, एंटर बटन पहले दबा देना है, ये सेपरेटली कर लो इसे, राइट। सेपरेट करने के बाद इसको सिलेक्ट करके देख लो, इसको सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो पैराग्राफ वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कीजिए, हेडिंग पे क्लिक कीजिए। जैसे आप हेडिंग पे क्लिक करोगे यहाँ पे देखिए ये बाय डिफॉल्ट एच टू आ रहा है, तो मुझे एच टू नहीं रखना है। सपोज मुझे लग रहा है कि हेडिंग बड़ी दिख रही है तो मैं एच फोर कर सकता हूँ, एच फाइव कर सकता हूँ, जो भी है एक स्पेसिफिक यहाँ पे फॉन्ट में रख सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एच फोर रखा है, तो बाकी सारे क्वेश्चंस के लिए जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे इस आर्टिकल में और रहेंगे उनको भी मैं एच फोर करूँगा। और दूसरा यहाँ पे एक स्पेस आ चुका है, इसमें कर्सर रखिए, कीबोर्ड पे डिलीट बटन दबा दीजिए, वो स्पेस ऐसे हट जाएगा। सो इस तरह से स्पेस को भी आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। आप यहाँ पे कंटेंट को भी मैनेज कर सकते हैं। कंटेंट को कहीं पे हेडिंग वन हेडिंग टू रखना बहुत ज़रूरी है। एक प्रॉपर आर्टिकल जो लिखा जाता है ना उसमें बोल्ड होना, फॉर्मेटिंग होना बहुत ज़रूरी होता है। साथ में उसमें कुछ इमेजेस भी होना ज़रूरी होते हैं और फीचर इमेज भी होना ज़रूरी होता है। अभी फीचर इमेज कहाँ पे ऐड करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले राइट साइड में आइए, यहाँ पे राइट साइड में आपको ब्लॉग और पोस्ट ऐसे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। मैं पोस्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए आना है और नीचे यहाँ पे आपको फीचर इमेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, राइट। यहाँ पे फीचर इमेज पे क्लिक करके सेट फीचर इमेज पे मैं क्लिक करूँगा और फिर अपलोड फाइल्स पे मैं क्लिक करूँगा। पहले से फाइल अपलोड नहीं है तो अपलोड फाइल्स में मैं जाऊँगा, सिलेक्ट फाइल्स ऑप्शन में जाऊँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे इस फोल्डर में से इमेज सेलेक्ट करूँगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे इमेज रखी उससे रिलेटेड। आपको ऐसी इमेज यहाँ पे जनरेट करके रखनी पड़ेगी या फिर आप जो भी इमेज आपके पास है, स्क्रीनशॉट है, उसे आपको यहाँ पे तैयार करके रखना पड़ेगा। ध्यान रखिए कि भाई ये जो फाइल है वो लगभग सौ के बी के आसपास उसके अंदर ही रहने चाहिए, मतलब सत्तर अस्सी के बी भी चलेगा, बट उसके आसपास रहने चाहिए। ज़्यादा बड़ी फाइल यहाँ पे आप अपलोड ना करें ताकि आपका ब्लॉग जो है प्रॉपर लोड हो जाए। नहीं तो क्या होगा, ज़्यादा बड़ी फाइल है, एम बी की फाइल है यहाँ पे एक एम बी, दो एम बी या फाइव हंड्रेड के बी की, तो भी वो ब्लॉग लोड होने के लिए बहुत टाइम लेगा। एंड अगेन वो आर्टिकल्स जब कोई पढ़ने के लिए जा रहा है तो उसका पेज लोड नहीं होता, तो भाई बाउंसिंग रेट बढ़ जाता है, मतलब पेज पे विजिट ही नहीं आएगा ज़्यादा, राइट। लोग बोलेंगे यार कितना टाइम लग रहा है लोड करने के लिए, दूसरी तरफ जाएंगे, लोगों के पास इतना पेशेंस नहीं रहता है। सो इमेजेस की साइज़ कम रखे, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी साइज़ कितनी, माउस पॉइंटर मैं इसके ऊपर रख रहा हूँ, आप देख सकते हैं इसकी साइज़ है 41.1 के बी। ओके, सो ठीक है, मैं इसे ओपन करता हूँ। अब आप देख सकते हैं ये इमेज यहाँ पे आ चुकी है। इमेज यहाँ पे आने के बाद कुछ चीज़ें याद रखना है कि भाई आपकी इमेज भी गूगल सर्चिंग में आ सकती है अगर आप कैप्शन, डिस्क्रिप्शन वगैरह ऐड करते हो। तो ये इमेज किससे रिलेटेड है, जैसे टाइटल में आ चुका है ये ए आई टूल्स है, तो भाई कैप्शन में भी डाल दो, मतलब इस इमेज का नाम था ए आई टूल्स, तो आप डालो कैप्शन में डालो यहाँ पे A I tools for Excel, description में भी इस इमेज के बारे में डालो एक्सेल। इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन वगैरह में उस पर्टिकुलर इमेज की डिटेल्स भर सकते हैं, जिससे कि गूगल पे अगर कोई ऐसा कुछ सर्च कर रहा है तो आपकी इमेजेस भी गूगल सर्च में आने के चांसेस रहते हैं। इससे आपका एक प्रॉपर एसईओ भी हो जाता है। सो सेट फीचर इमेज पे मैं क्लिक करता हूँ और जैसे मैं क्लिक करूँगा यू कैन सी यहाँ पे इमेज आ चुकी है, ठीक है। ये इमेज तो हो गई फीचर इमेज, लेकिन अगर ब्लॉग के अंदर भी इमेज हमें कोई ऐड करनी है तो कैसे ऐड करेंगे। सपोज यहाँ पे पावर बीआई से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है और मैं पावर बीआई की इमेज यहाँ पे ऊपर ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे एंटर करूंगा। जैसे मैं एंटर करूंगा यहाँ पे एक ब्लॉक तैयार हो रहा है, देखिए प्लस साइन आ रहा है। इस ऐड ब्लॉक पे मैं क्लिक करूंगा। ऐड ब्लॉक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इमेज ऑप्शन आ रहा है, look at there. Image option पे क्लिक करते ही यहाँ पे अपलोड इमेज ऑप्शन आ रहा है। एकदम सिंपल है, अपलोड इमेज पे जाइए एंड यहाँ पे पावर बीआई की एक इमेज मैंने रखी, ये भी मैंने वैसी केबी में रखी, अगर आप ध्यान से देखोगे थर्टी नाइन केबी है। और इसे आप ओपन करोगे और यहाँ पे इमेज ऐड होगी इस तरह से, इंटरेस्टिंग। अब इस इमेज को भी एसईओ फ्रेंडली बनाने के लिए बेसिकली इस पर क्लिक रखो इमेज पे, उसके बाद ब्लॉक पे क्लिक करो और यहाँ पे अल्टरनेट टेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे अल्टरनेटिव टेक्स्ट इस इमेज से रिलेटेड आप डाल सकते हैं। All about Microsoft Power BI मैंने इस तरह से अल्टरनेटिव टेक्स्ट ऐड कर दिया। तो ये ऐड करना ज़रूरी इसलिए होता है ताकि इस इमेज को जब आप गूगल पे कोई आपके ब्लॉग को आर्टिकल को सर्च कर रहे हैं तो भाई इस इमेज को भी वहाँ पे सर्च में वो डिस्प्ले कर सकता है। सो ये चीज़ें बहुत बेनिफिशियल होती है जब आप ब्लॉग के अंदर इस तरह से इमेजेस ऐड करते हैं और इस तरह से टाइटल वगैरह कंटेंट को प्रॉपर ये करते हैं। उसके बाद जितने भी आपके ब्लॉग के अंदर सपोज आपने जिस कीवर्ड पे ब्लॉग लिखा है, सपोज आपने लिखा है भाई ए आई टूल फॉर एक्सेल्स, तो ए आई टूल फॉर एक्सेल्स जहाँ जहाँ आ रहा है वहाँ पे जाकर आप एक काम भी कर सकते हैं, उन्हें बोल्ड भी कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे यूज़ ऑफ ए आई है, इस तरह से आप यहाँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसको जाके बोल्ड कर सकते हैं। कुछ चीज़ें बोल्ड कर सकते हैं, कुछ चीज़ें ऐसे कि उसे अलग फॉन्ट में हाईलाइट भी कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, तो या फिर इटैलिक वगैरह फॉन्ट दे सकते हैं, जिससे क्या होता है कि भाई उसे अलग सा फॉर्मेटिंग देने की वजह से वो एसईओ फ्रेंडली हो जाता है आर्टिकल्स बेसिकली। तो अब ये आर्टिकल कैसे लिखना है मैंने आपको आइडिया दे दिया भाई, टाइटल कैसे देना होता है, यहाँ पे H one H two heading, मतलब एच टू से स्टार्ट होगा ये हेडिंग, इमेज कैसे ऐड करना है, इमेज को एसईओ फ्रेंडली करने के लिए क्या करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब इसे प्रीव्यू आप यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ पे प्रीव्यू बटन दिखाई दे रहा है, क्लिक कीजिए और डेस्कटॉप पे प्रीव्यू करना है, टैबलेट में, मोबाइल पे, जो भी है आप यहाँ पे प्रीव्यू कर सकते हैं। So preview in new tab हम करते हैं बेसिकली, तो प्रीव्यू इन न्यू टैब करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप ए आई टूल्स वेबसाइट इस तरह से दिखाई दे रहा है। बाद में यहाँ पे आ रहा है बाय कंप्लीट Technology, लेकिन ये नाम हम बदल सकते हैं, कैसे मैं आपके दिखाऊंगा आपको, डोंट वरी। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे हमारा पूरा आर्टिकल आ चुका है और इमेज भी आ चुकी है, साथ में ये कमेंट बॉक्स भी आ चुका है। तो अब हमारा आर्टिकल पूरा हो चुका है। जैसे कि मैंने कहा ये वाला नाम मुझे बदल देना है, यहाँ पे डेट वगैरह तो प्रॉपर आ चुका है, बट ये बाय मेरा नाम आना चाहिए यहाँ पे, राइट। तो हम क्या करते हैं, वापस वर्डप्रेस में चले जाते हैं। यहाँ पे वर्डप्रेस में आ गए हम लोग, हमारा ये आर्टिकल यहाँ पे दिख रहा है आपको पोस्ट के अंदर, ठीक है। अब हम आते हैं डायरेक्टली नीचे यूजर्स में, यहाँ पे यूजर्स, ऑल यूजर्स पे क्लिक करते हैं, उसके अंदर ये हमारा यूज़र दिखाई दे रहा है, इसे हम एडिट करते हैं। एडिट करने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो भाई मेरा फर्स्ट नेम नहीं ऐड किया गया है, तो मैं यहाँ पे मेरा फर्स्ट नेम, उसके बाद मेरा लास्ट नेम दोनों भी ऐड कर देता हूँ। और ये दोनों ऐड करने के बाद अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मुझे मिल रहा है डिस्प्ले नेम पब्लिकली। चलो ठीक है, ये मैं सेव मतलब अपडेट कर देता हूँ, I mean to say update profile करते हैं और हमारे ब्लॉग में वापस आके यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं, देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे ये आ चुका है, राइट, बाय SATISHDHAWALE, लेकिन हमने ब्लॉग को अभी तक पब्लिश नहीं किया है।
तो चलिए वापस एक बार पोस्ट में चले जाते हैं, यहाँ पे एडिट में जाते हैं। ये ऑलरेडी सेव एज ड्राफ्ट हो जाता है जब हम करते हैं तो। ये देखिए ड्राफ्ट सेव है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमने प्रीव्यू किया था, लेकिन अब इस ब्लॉग को हम पब्लिश करते हैं ताकि ये हमारे वेबसाइट पे देख पाए। तो मैं अभी पब्लिश बटन के लिए यहाँ पे रेडी हो चुका हूँ। एक और चीज़ मैं बताना भूल गया, यहाँ पे ब्लॉग पब्लिश करने के पहले आप यहाँ पे यूआरएल देख सकते हैं। तो इस यूआरएल को अभी आपको चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं। बेसिकली ये यूआरएल आपके वेबसाइट का नाम आएगा, आगे ये ब्लॉग में जो पूरा का पूरा टाइटल दिख रहा है वो आ जाएगा। तो मैं चाहता हूँ यार इतना बड़ा टाइटल नहीं आना चाहिए, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं top AI tool for Excels इतना ही रखना चाहता हूँ। तो ये वेबसाइट हटा देता हूँ बीच में और यहाँ पे फॉर एक्सेल्स ये भी हटा देता हूँ। तो ये इतना छोटा मैं रखना चाहता हूँ, तो ये देखिए इतना ही छोटा आ जाएगा। तो आप ये लिंक जो है ना इसे आप चेंज कर सकते हैं, प्रेमा लिंक को आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग। तो ये एडिट होने के बाद आप पब्लिश कर दो। जैसे आप पब्लिश करोगे यहाँ पे देखिए publish now, yes. Publish now होने के बाद नाउ व्यू पोस्ट बटन पे क्लिक करो या इसे कॉपी करके आप इंकोग्निटो मोड में ओपन कर लो। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे इंकोग्निटो मोड में हमारे ब्लॉग सेक्शन में ये ब्लॉग आ गया। मैं ब्लॉग पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देखिए इमेज भी आ रहा है, इंटरेस्टिंग, राइट, ओके, इमेज भी आ रहा है, साथ में यहाँ पे ब्लॉग है, यहाँ पे नाम आ रहा है मेरा, और ये आर्टिकल्स को जिसको पढ़ना है वो क्लिक करेगा, इंटरेस्टिंग, ये आर्टिकल यहाँ पे पढ़ लेगा, राइट। सो ये होम पेज को अब डिज़ाइन कर कैसे करना है इसकी थोड़ी आइडिया मैं देता हूँ, साथ में यहाँ पे लोगो कैसे लगाना है वो भी मैं आपको आइडिया देता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे वर्डप्रेस पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं वर्डप्रेस पे क्लिक कर रहा हूँ वापस मैं दोबारा आ जाता हूँ। यहाँ पे हमारा पोस्ट आ चुका है। अब हमें होम पेज डिज़ाइन करना है। अगर आप डायरेक्टली होम पेज डिज़ाइन करने के लिए जाओगे, मतलब पेजेस में जाओगे, यहाँ पे होम पे क्लिक करके एडिट करेंगे, तो भाई वर्डप्रेस आपको एक बेसिक सा डिज़ाइन का ऑप्शन अवेलेबल करके देता है। तो मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं आपको प्लगइन सजेस्ट करने वाला हूँ। प्लगइन्स में जाइए, इंस्टॉल प्लगइन, सिंपल है, प्लगइन्स पे क्लिक करना है, इंस्टॉल प्लगइन्स में जाइए और यहाँ पे ऐड न्यू प्लगइन में जाकर सबसे पहले एलिमेंटर प्लगइन डाल दो। एलिमेंटर प्लगइन एक प्लगइन ऐसा प्लगइन है जिसके ज़रिए बेसिकली आप पेजेस को डिज़ाइन कर सकते हैं, बहुत सारे पेजेस डिज़ाइन कर सकते हैं क्योंकि इसमें रेडीमेड आपको ब्लॉक्स मिलते हैं। कैसे दिखाई देगा, अभी मैं एलिमेंटर वेबसाइट बिल्डर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मैं इसे इंस्टॉल कर देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे एलिमेंटर प्लगइन इंस्टॉल कर लिया है। एक्टिवेट करने की बारी मैं एक्टिवेट कर देता हूँ। और साथ में यहाँ पे एक और प्लगइन है एलिमेंटर हेडर एंड फुटर, क्योंकि जो थीम में हेडर और फुटर आता है उसे एडिट करना है, कस्टमाइज करना है I mean to से अपने हिसाब से। तो यहाँ पे ये वाला प्लगइन भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जरूरी पड़ा तो, right. Header and footer customize करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, वो बहुत डिटेल चीज़ है। लेकिन फिलहाल तो हम पेज की तरफ जाते हैं, एक्टिवेट करते हैं इस प्लगइन को। और एलिमेंटर प्लगइन एक्टिवेट करने के बाद किस तरह से आता है मैं आपको बताता हूँ। अभी इसमें एक और प्लगइन हम डालने वाले हैं, वो एक बोनस प्लगइन है, वो एक ट्रिकी प्लगइन है जो मैं ट्रिक बताने वाला हूँ। बेसिकली बहुत लोगों को उसका ट्रिक वो आइडिया नहीं रहता है, लेकिन वो प्लगइन बताने से पहले इस एलिमेंटर से पेज कैसे एडिट होता है या कैसे एडिट कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो बहुत ही सिंपल है, करना क्या है, अब हम जाएंगे पेजेस में, ऑल पेजेस में। अभी बेसिकली आपको मैं बस होम पेज डिज़ाइन करके दिखा रहा हूँ, आपको कॉन्टैक्ट अस या बाकी सारे पेजेस अलग-अलग वेबसाइट के देख के डिज़ाइन खुद से कर लेना है, क्योंकि ये एक एक पेजेस डिज़ाइन करने बैठूंगा तो भैया तो बहुत टाइम जाएगा, तो हमारे पास इतना टाइम नहीं है, हमें बस फटाफट सीखना है। तो हम पहले होम पेज को एडिट बटन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे एडिट पे क्लिक करने के बाद एडिट विथ एलिमेंटर ऑप्शन आ रहा है, इंटरेस्टिंग। ये ऑप्शन आने के बाद आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पे बेसिकली अलग अलग ब्लॉक, इसे मैं कंटिन्यू करता हूँ, अलग अलग ब्लॉक आपको मिलते हैं हेडिंग के लिए, इमेज के लिए, एडिट टेक्स्ट एडिटर के लिए, वीडियो के लिए, डिवाइडर के लिए, राइट, मतलब डिवाइडर ऐड करना है, बीच में बटन ऐड करना है, तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ बस आपको, ये हम यूज़ नहीं करने वाले बेसिकली, मतलब इसका यूज़ तो करने वाले हैं, बट हम इसके अलावा एक और प्लगइन इंस्टॉल करने वाले हैं जिससे ये काम भी आसान हो सकता है। हमें रेडीमेड बना बनाया होम पेज मिले, राइट, उसमें बस हम अपने कॉन्टेंट टाइप करें, हमें आसान काम करना है, राइट, तो वो तो मैं बताऊँगा। लेकिन सपोज एग्जाम्पल ले लो, आपका होम पेज है, इसमें आपको हेडिंग ऐड करना है कुछ भी, तो हेडिंग को लाके ड्रैग एंड ड्रॉप करो। अब यहाँ पे हेडिंग आप ऐड कर सकते हैं कि भाई क्या है आपका लोगो नहीं, जो भी ऐड करना है, राइट। हेडिंग ऐड हो गया, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करो, एक सिंगल पेज का पूरा ब्लॉक चाहिए या मल्टीपल कॉलम्स का चाहिए वो आप ले सकते हैं। एक ब्लॉक में लेता हूँ, इस ब्लॉक में ऐड करना है, इस ग्रिड पे क्लिक करो और फिर से इसमें क्या ऐड करना है, मुझे एक वीडियो ऐड करना है इसमें, तो मैं वीडियो ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा यहाँ पे, देखिए इस तरह से। फिर इस वीडियो की लिंक आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, but again it is time consuming मेरे हिसाब से। एलिमेंटर आप यूज़ कर सकते हैं बट ये टाइम कंज्यूमिंग है। तो मैं क्या बताने वाला हूँ, चलो अब हम फिर से दोबारा वर्डप्रेस में आ जाते हैं। मैं यहाँ पे बैक कर रहा हूँ और मैं प्लगइन्स में दोबारा आ रहा हूँ, इंस्टॉल प्लगइन्स के अंदर, और यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ इनवैटो, ओ मैं ऐड न्यू प्लगइन में जाता हूँ, सॉरी ऐड न्यू प्लगइन में हमें जाना पड़ेगा। ऐड न्यू प्लगइन में यहाँ पे हमें इनवैटो करना पड़ेगा। इनवैटो मैं सर्च करता हूँ, इनवैटो ये ट्रिक है, बहुत यूजफुल प्लगइन है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है। इनवैटो एलिमेंट्स, यहाँ पे रेडीमेड आपको टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, इंस्टॉल कीजिए। हालांकि इसमें बहुत सारे पेड टेम्पलेट है, लेकिन बहुत सारे फ्री भी है ना, तो हम अभी फ्री वाले इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए कोई पैसे पे करने की आपको ज़रूरत नहीं। बस इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लो, एक्टिवेट कर लो, और एक्टिवेट होने के बाद आपका होम पेज रेडीमेड डिज़ाइन आएगा। नॉट जस्ट होम, बाकी की पेजेस यहाँ पे डिज़ाइन हो जाते हैं। मैंने इसे एक्टिवेट कर दिया है और आगे बढ़ते हैं। अभी पेजेस में जाते हैं, ऑल पेजेस में दोबारा यहाँ पे मैं एडिट में आ रहा हूँ, सेम करूँगा मैं यहाँ पे एडिट विथ एलिमेंटर सेम करना है आपको यहाँ पे। तो अब जब आप इस पेज पे आओगे जहाँ पे हम पहले आए थे, उसमें लास्ट में एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इन्वेटो एलिमेंट्स, इंटरेस्टिंग। तो अब देखते हैं इन्वेटो एलिमेंट्स पे क्लिक करते हैं एंड इसके बाद आपको install kits, premium kits, free kits, free blocks, यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं। तो ब्लॉक्स में आपको बोल रहा है कि अबाउट का ब्लॉक, कॉल टू एक्शन का ब्लॉक, कॉन्टैक्ट पेज के ऊपर जो कॉन्टैक्ट का ब्लॉक रहता है या एफएक्यू चाहिए वो ब्लॉक आ जाएगा। तो आप यहाँ से ब्लॉक इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन फ्री किट्स में अगर आप जाते हो, नीचे स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे आपको फ्री किट्स मिलेंगे, रेडीमेड होम पेज वगैरह डिज़ाइन किए हुए किट्स मिलेंगे। तो आपको कैसा किट चाहिए यहाँ पे जाकर आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलो ठीक है, यहाँ पे अलग अलग किट्स है, मैंने ये किट सेलेक्ट किया है, learn with us improve with us. तो मैं इसे इंस्टॉल करता हूँ। प्रीव्यू भी आप कर सकते हैं, यहाँ पे प्रीव्यू भी देख सकते हैं, देखना है तो मैं इंस्टॉल कर देता हूँ। चलो ठीक है, आप प्रीव्यू करके देख लो। इंस्टॉल करने के बाद आप देख सकते हैं ये व्यू किट करते हैं, यहाँ पे अलग अलग टेम्पलेट आ चुके हैं, होम वन होम टू, मतलब अलग अलग होम पेजेस के टेम्पलेट उसने दिए, कैसा चाहिए। अबाउट अस का भी टेम्पलेट आ चुका है, राइट, अबाउट अस, प्रोग्राम, अलग अलग एफ ए क्यू का भी टेम्पलेट है। सो अब मैं सपोज होम का ही देना चाहता हूँ तो मैं इंसर्ट टेम्पलेट, ये वाला मुझे पसंद है, ये वाला चाहिए तो ये वाला ले सकते हैं। मैं इस टेम्पलेट को इंसर्ट करता हूँ। जैसे मैं इंसर्ट करता हूँ यहाँ पे कुछ ही सेकेंड्स के अंदर ये टेम्पलेट लोड हो जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं ये यहाँ पे टेम्पलेट लोड हो चुका है। आपको कोई अलग अलग ब्लॉग ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इंटरेस्टिंग है, पूरा का पूरा content with animation settings and all सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है, राइट। इवन आप जाकर आपके यहाँ पे इमेजेस बदल सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे चेंज करना है। बस आपको क्लिक करना है, यहाँ पे कंटेंट बदलने क्लिक करना है, यहाँ पे जो कंटेंट दिए टाइप हटा दो और दूसरा टाइप करो। आपको लगता है यहाँ पे जो नंबर्स दिए वो भी चेंज करने, ये पूरे के पूरे एडिटेबल है, सब कुछ एडिटेबल है। आप जाकर खुद का यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हैं, जो चाहिए वो कंटेंट। ये ये ब्लॉक आपको नहीं चाहिए तो ब्लॉक को रिमूव करने के लिए भी ऑप्शन है, यहाँ पे जाकर आप इसे रिमूव कर सकते हैं, ये पूरा का पूरा ब्लॉक रिमूव हो जाएगा लैंग्वेजेस का। आपको चाहिए सपोज ये पर्टिकुलर बॉक्स रिमूव करना तो ये वाला ब्लॉक रिमूव करना है तो रिमूव, तो आप एक पर्टिकुलर चीज़ें रिमूव कर सकते हैं, कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हैं, इमेजेस बदलने, आपको अपने कस्टमर्स के इमेजेस डालने या किसके भी रिव्यूज़ वगैरह उसके इमेजेस डालने, वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो ढेर सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं, रेडीमेड यहाँ पे आपको ये मिल गया है। एंड अपडेट बटन पे यहाँ पे बॉटम में आपको क्लिक करना है। ये सारी चीज़ें होने के बाद, अपडेट होने के बाद एक बार आप वेबसाइट पे आ जाओ, एक बार होम पेज पे क्लिक करो एंड let's see, wow interesting. आप एक काम करो, इनकॉग्निटो मोड में इसे देख लेते हैं। वाओ इंटरेस्टिंग। अब देखिए आपका होम पेज कितना इंटरेस्टिंग दिखाई दे रहा है, राइट। सो इतना इंटरेस्टिंग आप अबाउट अस पेज को बना सकते हैं, कॉन्टैक्ट अस पेज को बना सकते हैं, डिस्क्लेमर तो ऑलरेडी हमने लिया है उसे भी बना सकते हैं। सब पेजेस को आप इस तरह से डिज़ाइन करवा सकते हैं और प्रॉपरली आपकी यहाँ पे वेबसाइट रेडी हो जाएगी। तो चलो अभी हमने बहुत कुछ कर लिया। अब ये जो शो नाउ है इसकी जगह हमारे कंपनी का शो नाउ का लोगो डाल देते हैं। कैसे करना है, वर्डप्रेस पे दोबारा आते हैं, यहाँ पे बैक कर लेता हूँ मैं, वर्डप्रेस में बैक बैक, और यहाँ पे हम अपीयरेंस में जाएंगे, कस्टमाइज में कस्टमाइज करना पड़ेगा। देखिए अपीयरेंस ये जो टैब है इसमें कस्टमाइज ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। एंड now customise के अंदर साइट आइडेंटिटी पे क्लिक कीजिए, उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट साइट आइकॉन और select title and logo setting. ये साइट आइकॉन जो होता है वो बेसिकली यहाँ पे फेव आइकॉन होता है, छोटा सा आइकॉन। अगर आपके पास अवेलेबल एक छोटा सा लोगो तो यहाँ पे डाल सकते हैं आप। और site title and logo setting पे हम क्लिक करेंगे, जहाँ पे सिलेक्ट लोगो ऑप्शन आ रहा है। तो भैया यहाँ पे ये देखिए, ये जो इमेजेस कहाँ से आ रही पता है, मैंने जो थीम इंसर्ट की वहाँ पे आ गई मेरे मीडिया में। चलो ठीक है, हमारे पास अपलोड फाइल में जाएंगे, हमारे पास लोगो यहाँ पे हमने एग्जाम्पल के लिए रखा है। चलो ठीक है, इसको ये सेवन के बी का ये देख सकते हैं आप, साइज़ सिलेक्ट कर देते हैं इसको, थोड़ा इसकी साइज़ ऐसा ड्रैग कर लेते हैं।
Show now crop image, okay, ये लोगो यहाँ पे आ चुका है, राइट। तो ये साइट टाइटल आपको हटाना है तो यहाँ से आप शो नाउ हटा दो, ये हट जाएगा यहाँ से, है ना। आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइटल गायब हो चुका है। अगेन ये टैग लाइन की आपको ज़रूरत नहीं है, वो आप यहाँ पे रख सकते हैं, नहीं रख सकते, वो आपके ऊपर है। एंड दैट्स इट. तो यहाँ पे लेकिन एक बात देखो, लोगो बहुत बड़ा आ रहा है ऐसा आपको लग रहा है, तो लोगो विड्थ भी ऑप्शन दिया है इन्होंने, छोटा करते जाओ, छोटा करते जाओ। लेकिन आपको लग रहा होगा यार इसका तो प्रोपोर्शनलिटी चेंज हो गया, मतलब वर्टिकली ये विड्थ हो गया, लेकिन यहाँ पे जैसे हम इसे पब्लिश करेंगे ये एक्चुअल में आ जाएगा। तो साइज़ यहाँ पे कम कर लो, पब्लिश कर लो और एक बार यहाँ पे आके रिफ्रेश कर लो। यहाँ पे इस पेज पे ये देखिए प्रॉपर है। अगर आपको इसको बड़ा करना है तो बड़ा कर लो, छोटा करना है तो छोटा करो। लोगो कैसे ऐड करना है मैंने आपको बता दिया। तो ऑलमोस्ट हमारी साइट यहाँ पे डिजाइन हो गई। ब्लॉग के अंदर ब्लॉग कैसे ऐड करना है, आर्टिकल्स कैसे लिखना है वो मैंने बताया, पेजेस कैसे डिजाइन करना है वो मैंने बताया, और इसमें बहुत सारी चीज़ें और भी होती है। अगर आप चाहते हैं कि यार मैं इसके ऊपर डिज़ाइन करूँ एक अच्छा सा कोर्स, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना, मैं वो भी आपके लिए तैयार कर दूंगा। भाई एक स्पेशली ब्लॉगिंग के ऊपर कोर्स आपके लिए बनाया जाएगा गाइज। तो ये था किस तरह से हम अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन कर सकते हैं, और इसमें इतनी नहीं बहुत सारी चीज़ें और भी होती है, लेकिन हमने ओवरऑल आइडिया दी है कि आप शुरुआत कर ले। आप शुरुआत तो कीजिएगा, अगर आपको चाहिए भाई और भी इंफॉर्मेशन तो आप हमें कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा, हम इसके ऊपर और ट्यूटोरियल बनाएंगे या फिर एक सिस्टमेटिक कोर्स डिज़ाइन करेंगे जिसमें भाई गूगल एसईओ कैसे करना रहता है या ढेर सारी चीज़ें होती है जो इसमें इससे रिलेटेड है, वो हम आपको बता देंगे। फिलहाल तो ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताना, अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और कमेंट करना। साथ ही में अगर आप Hosting बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है जहाँ से आप जाकर Hostinger से अपनी Hosting परचेस करके तुरंत अपनी वेबसाइट बनाना शुरू कर सकते हैं। तो आज से ही मैं रिकमेंड करूंगा कि भाई शुरू करो, कल करे सो आज करे, देरी क्यों, तो जल्दी से शुरुआत करो। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय।